चलिए स्वागत है आपके अपने channel MSIPS STUDY में। चलिए बाबू, आज हम लोग बिल्कुल जो है BIOLOGY का जो है शुरू से CHAPTER WISE हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं आज, ठीक है, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे आप BOARD EXAM के लिए हो या ऑल COMPETITIVE EXAM, जो भी आप प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने वाले हैं सबके लिए बाबू ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज हम लोग एकदम बिल्कुल जो है जीरो से स्टार्ट करेंगे BIOLOGY का क्लास। चलिए, अभी तक आप लोगों ने जो है अगर हमारे इस channel MSIPS STUDY by KUNDAN SINGH को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया करके इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले और वीडियो जो है इसका नोटिफिकेशन आपके पास जा सके। इसके लिए आप बेल आइकन भी प्रेस कर लिए कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए हम लोग आज का क्लास जो है स्टार्ट करते हैं। आज पहला दिन है हम लोग का, BIOLOGY शुरू से शुरू कर रहे हैं। चलिए my dear ध्यान दीजिए, जीव विज्ञान जो है इंग्लिश में हम इसको हम लोग BIOLOGY बोलते हैं। यह विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जो है जीवधारियों का अध्ययन होता है। ठीक है बाबू, ध्यान दीजिए, मेरे साथ जो है आप बोलते रहिए, आपको याद भी हो जाएगा। जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन होता है, वो क्या कहलाता है बाबू? जीव विज्ञान कहलाता है। ठीक है, अब देखिए इसको अलग अलग हम करके समझते हैं। बायो का अर्थ होता है जीवन, ठीक है, लाइफ और लोगोज का अर्थ होता है अध्ययन, यानी एक और साधारण भाषा में इसको हम कह सकते हैं जीवन का अध्ययन ही क्या कहलाता है बाबू? BIOLOGY कहलाता है। ठीक है, जीव विज्ञान का जो शब्द है सर्वप्रथम लैमार्क जो फ्रांस के रहने वाले थे और टेविरेनस जर्मनी नामक वैज्ञानिक ने जो है वैज्ञानिक 1801 ईस्वी में दिए थे। ठीक है, इसको फिर से याद करिए, जीव विज्ञान का नाम, इससे क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो लैमार्क ने, जो फ्रांस के रहने वाले हैं, और ट्रेविस रेनस जो है जर्मनी के नामक एक वैज्ञानिक है जिन्होंने 1801 में दिया था। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं बाबू, एकदम बिल्कुल जीरो लेवल से आज हम लोग चलेंगे क्योंकि आज हम लोग जीरो से क्लास स्टार्ट किए हैं। अब देखिए यहाँ पे जीव विज्ञान की कुछ शाखाएँ, ठीक है, ब्रांचेज ऑफ BIOLOGY। अब यहाँ पे देखिए एपीकल्चर, मधुमक्खी का पालन अध्ययन जो होता है उसको हम लोग एपीकल्चर में पढ़ते हैं। रेशम कीट का जो पालन अध्ययन होता है इसको सेरीकल्चर में पढ़ते हैं। किसमें पढ़ते हैं बाबू? सेरीकल्चर में पढ़ते हैं। इसके बाद है मत्स्य पालन का अध्ययन जो है पीसी कल्चर में पढ़ते हैं। किसमें पढ़ते हैं बाबू? पीसी कल्चर में मत्स्य पालन के अध्ययन के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। इसके बाद कवक का अध्ययन करना होगा कवकों का, तो इसको हम लोग माइक्रोलॉजी में पढ़ते हैं। ठीक है, अगर शैवाल का अध्ययन करना है तो इसको फाइकोलॉजी में पढ़ते हैं। किसमें करते हैं बाबू? फाइकोलॉजी में। पुष्पों का अध्ययन अगर आपको करना है तो एंथ्रोलॉजी में हम लोग पढ़ते हैं। इसको याद कीजिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं एग्जाम में। जब पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है, ऑप्शन रहेगा माइक्रोलॉजी, एंथ्रोलॉजी, फाइकोलॉजी, पिसीकल्चर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बाबू? एंथ्रोलॉजी।
चलिए इसके बाद है फलों का अध्ययन, यानी फ्रूट्स का जो अध्ययन है क्या कहलाता है? पोमोलॉजी कहलाता है, ठीक है बाबू। पक्षियों का अध्ययन जो है ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। मछलियों का जो अध्ययन है बाबू, किसका? मछलियों का अध्ययन जो है इक्थोलॉजी कहलाता है। कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी कहलाता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, वृक्षों एवं जो है झाड़ियों का अध्ययन डेंड्रोलॉजी कहलाता है बाबू। इसके बाद जो है सर्पों का अध्ययन, सर्पों यानी स्नेक, स्नेक तो आप लोग देखे होंगे, सांप ऐसे होता है, सांप, सांप देखे हैं? चलिए नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। सर्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? ओफियोलॉजी कहलाता है, ठीक है बाबू। आगे बढ़ते हैं, छिपकलियों का अध्ययन सोरोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? सोरोलॉजी, ठीक है बाबू। याद करिए, मेरे साथ बोलिए, छिपकलियों का अध्ययन सोरोलॉजी कहलाता है। आगे आइए my dear, ध्यान दीजिए, काष्ठी पेड़ों का संवर्धन जो है सिल्वीकल्चर कहलाता है, ठीक है। चलिए एक बार तेजी में हम इसको रिपीट करवा रहे हैं, ध्यान दीजिए एकदम। मधुमक्खी का पालन का अध्ययन एपीकल्चर, ठीक है। रेशम कीट पालन का अध्ययन सेरिकल्चर, मत्स्य पालन का अध्ययन क्या होता है बाबू? पिसीकल्चर। कवकों का अध्ययन माइक्रोलॉजी, शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी, पुष्पों का अध्ययन एंथ्रोलॉजी, फलों का अध्ययन पोमोलॉजी, पक्षियों का अध्ययन अंतरियोलॉजी, ठीक है। याद कीजिए, रिपीट करवा रहे हैं, रिवीजन करवा रहे हैं। मछलियों का अध्ययन इक्थियोलॉजी, कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी, वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन डेंड्रोलॉजी, ठीक है। सर्पों का अध्ययन ओफियोलॉजी, ठीक है बाबू। छिपकलियों का अध्ययन सोरोलॉजी, काष्ठी पेड़ों का संवर्धन सिल्वीकल्चर, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बाबू, जीव विज्ञान का जो एक क्रमबद्ध ज्ञान के रूप में विकास प्रसिद्ध ग्रीक दार्शनिक अरस्तु ने जो है किस काल में किया था? तो तीन सौ चौरासी से तीन सौ बाईस के काल में इसका जो है किया था, ठीक है। क्रमबद्ध ज्ञान जो है कब प्राप्त किया था? तीन सौ चौरासी से तीन सौ बाईसवें काल में जो है कौन किया था? दार्शनिक अरस्तु ने किया था क्रमबद्ध ज्ञान एकदम तरीके से। उन्होंने ही जो है सर्वप्रथम पौधों एवं जंतुओं के जीवन के विभिन्न पक्षों के विषय में अपने विचार प्रकट किए थे। सबसे पहले अगर क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, एग्जाम में क्वेश्चन आता है सर्वप्रथम पौधों एवं जंतुओं के जीवन के विभिन्न पक्षों में किसने अपना विचार प्रकट किया था, तो आंसर आपका क्या होगा बाबू? करेक्ट, अरस्तु होगा, याद कीजिए, ठीक है। चलिए इसको नोट्स बना के आप लिख भी सकते हैं, क्वेश्चन किस किस टाइप से आएंगे इसको आप नोट्स में लिख भी सकते हैं कॉपी पे। ये इसका पीडीएफ भी आपको मिलेगा, पीडीएफ जो है व्हाट्सएप ग्रुप जो कि डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक होगा, नहीं तो कमेंट में कमेंट करिएगा, उसमें मैं पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, पिंग करवा दूंगा पीडीएफ अपने कमेंट बॉक्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए बाबू, इसलिए जो है इन्हें अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक भी कहा जाता है। यही कारण है कि अरस्तु को फादर ऑफ BIOLOGY हम लोग कहते हैं। चलिए बाबू आगे बढ़ते हैं। ये भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि फादर ऑफ BIOLOGY अरस्तु, फादर ऑफ BIOLOGY अरस्तु, याद कीजिए। जीव विज्ञान के जनक अरस्तु, जीव विज्ञान के जनक कौन है बाबू? अरस्तु हैं, ठीक है। इन्हें जंतु विज्ञान के जनक फादर ऑफ जूलॉजी भी कहा जाता है। इन्हें भी जो है फादर ऑफ जूलॉजी भी कहा जाता है। अब एक से दो क्वेश्चन आपको याद हो गया। अरस्तु को फादर ऑफ जूलॉजी भी कहा जाता है और फादर ऑफ BIOLOGY भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए जीवधारियों का वर्गीकरण क्या है? जीवधारियों का वर्गीकरण। अब जीवों का जो है जो उनका वर्गीकरण क्लासिफिकेशन कैसे हुआ है, इसको हम लोग जरा सा ध्यान देंगे। देखिए अरस्तु द्वारा समस्त जीवों को दो समूहों में विभाजित किया गया है। कितने समूह में अरस्तु के द्वारा बांटा गया बाबू? इसको दो समूहों में बांटा गया है, एक जंतु समूह और एक वनस्पति समूह, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे इसमें सबसे पहले लीनियस ने भी जो है अपनी पुस्तक के सिस्टेमा नेचुरा में जो है संपूर्ण जीवधारियों को दो जगतों में बांटा है, पहला पादप जगत और दूसरा जो है जंतु जगत। यानी पहला को जो हम लोग प्लांट किंगडम किसने? लीनियस ने। किसने बांटा है? लीनियस ने। प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम में विभाजित किया है, ठीक है। अब आगे बढ़िए, लीनियस ने जो है वर्गीकरण की जो प्रणाली शुरू की है उसी से आधुनिक वर्गीकरण प्रणाली की नींव पड़ी, इसलिए इन्हें आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहते हैं। किनको कहते हैं? लीनियस को। अब एक और क्वेश्चन आपका बन गया, क्या क्वेश्चन बना? फादर ऑफ मॉडर्न टैक्सोनॉमी के फादर कौन है? तो लीनियस। इसका आंसर क्या होगा बाबू? लीनियस। यानी अगर हिंदी में अगर पूछे, हिंदी मीडियम वाले ध्यान देंगे, आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन है? तो लीनियस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। समझ में आ रहा है ना? बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है तो बाबू एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू। देखिए जीवधारियों का जो है पांच जगत में वर्गीकरण, इसका फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किया गया है। किसको? ऑर्गेनिज्म को। पहला देखिए परंपरागत द्विगत वर्गीकरण का स्थान जो है अंततः जो है हिटकर जो वाइट टेकर के द्वारा जो है सन उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रस्तावित पांच जगत प्रणाली ने ले लिया। इसके अनुसार जो है समस्त जीवों को जो है निम्नलिखित पांच जगत में वर्गीकृत किया गया है। पहला को हम लोग क्या बोलते हैं, किसके द्वारा, पहले समझिए इसको अच्छे से समझिए, समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है किसने? तो व्हिटेकर ने जो है, व्हिटेकर ने जो है सन उन्नीस सौ उनहत्तर में पांच जगत प्रणाली को लिया था। इसमें समस्त जो जीव हैं इसमें पांच ही जगत में उन्होंने शामिल किया था। अब देखिए पहला जो है क्या है? मोनेरा है। क्या बाबू? मोनेरा है। क्या है? मोनेरा है। क्या है बाबू? मोनेरा है, याद करते रहिए। दूसरा है प्रोटिस्टा। क्या है बाबू? प्रोटिस्टा। तीसरा क्या है? पादप। क्या है बाबू? पादप। चौथा क्या है? कवक। चौथा क्या है? कवक। पांचवा क्या है? जंतु। पांचवा क्या है बाबू? जंतु। चलिए अब हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए my dear, अब एक एक करके इसको देखते हैं। सबसे पहला है बाबू मोनेरा, ठीक है। इस जगत में देखिए मोनेरा के बारे में हम लोग समझते हैं अच्छे से। इस जगत में जो है सभी प्रोकैरियोटिक जीव अर्थात जीवाणु, साइनोबैक्टीरिया तथा आर्कीबैक्टीरिया सम्मिलित किए जाते हैं। किसको किसको सम्मिलित किए जाते हैं, फिर से ध्यान दीजिए। इस जगत में जो जितने भी प्रोकैरियोटिक जीव हैं अर्थात जीवाणु है, साइनोबैक्टीरिया हैं तथा आर्कीबैक्टीरिया जो है इनको सम्मिलित किए जाते हैं, ठीक है। तंतुमय जीवाणु भी इसी जगत में आते हैं। तंतुमय जो जीवाणु होते हैं इसी जगत में आते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आपका आएगा ऑब्जेक्टिव, तंतुमय जीवाणु किस जगत में आते हैं, तो आप आंसर क्या मारिएगा बाबू? ठीक, मोनेरा में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छे से हम लोग इसको समझ रहे हैं। आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा है तो ज़रा वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू। दूसरा है प्रोटिस्टा, ठीक है। क्या है बाबू? प्रोटिस्टा। इस जगत में जो है विविध प्रकार के एक कोशिकीय प्राय जो है जलीय यानी एक्वेटिक जलीय जीव यूकैरियोटिक जीव सम्मिलित किए जाते हैं, ठीक है। मोनेरा में किसको? प्रोकैरियोटिक, और इसमें यूकैरियोटिक जीव को सम्मिलित किए जाते हैं। अब देखिए बाबू, पादप एवं जंतु के बीच स्थित जो है येग्लीना इसी जगत में है। कौन बाबू? येग्लीना। एक और क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट बन गया, येग्लीना किस जगत में आते हैं? तो प्रोटिस्टा जगत में आते हैं, ठीक है। ये दो प्रकार के जीवन पद्धति प्रदर्शित करती है। कितने प्रकार के जीवन को प्रदर्शित करती है? दो प्रकार के जीवन को प्रदर्शित करती है। देखिए सूर्य के प्रकाश में स्वपोषित एवं प्रकाश के अभाव में इतर पोषित इसके अंतर्गत साधारणतया प्रोटोजोआ आते हैं, ठीक है। क्या क्या आते हैं फिर से एक बार ध्यान दीजिए। सूर्य के प्रकाश में स्वपोषित एवं प्रकाश के अभाव में इतर पोषित इसके अंतर्गत जो है साधारणतया प्रोटोजोआ भी आते हैं, ठीक है बाबू, समझ में आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा है बाबू पादप। क्या है बाबू? पादप, ठीक है। चलिए देखिए इस जगत में जो है प्राय सभी रंगीन बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषी उत्पादक जीव सम्मिलित हैं। शैवाल, मॉस हो गया, पुष्पीय तथा अपुष्पीय बीजीय पौधे इसी जगत में आते हैं। किसमें? पादप जगत में, ठीक है। इसके बाद है फंगी। फंगी यानी कवक। कवक क्या है बाबू? कवक। क्या है? कवक। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे फंगी जो है इस जगत में वे यूकैरियोटिक तथा परपोषित जीवधारी सम्मिलित किए जाते हैं जिनमें अवशोषण द्वारा पोषण होता है। किसके द्वारा पोषण होता है बाबू? अवशोषण द्वारा पोषण जो होता है ये फंगी में सम्मिलित किए जाते हैं। ये सभी इतर पोषी होते हैं। ये परजीवी अथवा मृतोपजीवी होते हैं। इसकी कोशिका भित्ति जो है काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी होती है। एक और क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट हो गया, जो इसकी कोश कवक की कोशिका भित्ति क्या चीज़ से बनी होती है? तो काइटिन नामक जटिल शर्करा से बनी होती है। किससे? काइटिन नामक। ठीक है बाबू, चलिए ध्यान दीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू सबको हम बता रहे हैं, आप चाहे तो इसका नोट्स बना लें और याद कर लें। ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे कि यहाँ पे कवक की कोशिका भित्ति क्या चीज़ से बनी होती है? तो काइटिन नामक जटिल शर्करा से बनी होती है। चलिए आगे देखिए, लास्ट जो पांचवा है एनिमल्स जंतु। इस जगत में सभी जो है बहुकोशिकीय जंतु संभोजी यूकैरियोटिक उपभोक्ता जीव सम्मिलित किए जाते हैं। इनको जो है मेटोजोआ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मेटाजोआ कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू? मेटाजोआ। क्वेश्चन आएगा मेटाजोआ किसको कहा जाता है? ऑप्शन तो जंतु को। ठीक है, अब देखिए हाइड्रा, जेलीफिश, कृमि, सितारा, मछली, सरीसृप हो गए, चाहे उभयचर हो गए, चाहे पक्षी हो गया, चाहे स्तनधारी जीव जो है सारे इसी जगत के अंग हैं। जितने भी स्तनधारी हैं, कृमि है, सितारा है, मछली है, सरीसृप है, उभयचर है, पक्षी है, सब जो है इसी जगत के अंदर आते हैं। देखिए एक और नोट में वर्गीकरण की आधारभूत इकाई क्या कहलाती है? जाति कहलाती है, स्पीसीज कहलाती है। ठीक है बाबू, अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ज़रा सा और अच्छे से इसको डिटेल में समझते हैं। देखिए जीवों के जो है नामकरण की द्विनाम पद्धति, ठीक है, जीवों का नामकरण कैसे, इसका वैज्ञानिक नाम वगैरह रखा गया था और किसने कैसे रखा था, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे बाबू। चलिए ध्यान दीजिए अच्छे से, इस वीडियो में आप लोग बने रहिए। संपूर्ण जानकारी हम आप लोगों को हीरो से जो है सॉरी जीरो से आपको हीरो बना देंगे एकदम BIOLOGY में। और आगे भी जो है आप लोगों का सपोर्ट रहा तो आगे भी अदर सब्जेक्ट का भी जो है हम क्लास स्टार्ट करेंगे। चलिए देखिए सत्रह सौ तिरपन जो है ईस्वी में कैरोलस लीनियस एक जो वैज्ञानिक थे जिन्होंने वर्गिकी का जन्मदाता है कहा जाता है। ये फादर ऑफ टेक्सोनोमी भी इनको कहा जाता है कैरोलस लीनियस को। ठीक है, अब कैरोलस लीनियस ने जो है जीवों की द्विनाम पद्धति को प्रचलित किया था। ठीक है, कौन प्रचलित किया था? कैरोलस लीनियस। ठीक है बाबू, अब देखिए इस पद्धति के अनुसार जो है प्रत्येक जीवधारी का नाम लैटिन भाषा में दो शब्दों से मिलकर बनता है। पहला शब्द जो है वंश और दूसरा शब्द जो है जाति कहलाता है। अब देखिए वंश तथा जाति नामों के बाद उस जो है वर्गीकृत वैज्ञानिक का नाम जो है लिखा जाता है।
जिसने सबसे पहले उस जाति को खोजा या जिसने इस जाति को सबसे जो पहले वर्तमान नाम प्रदान किया, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल में आते हैं बाबू, मानव का वैज्ञानिक नाम जैसे होमो सैपियंस लीन, वास्तव में होमो उस वंश का है जिसकी एक जाति सैपियंस है, और लीन वास्तविक में जो है लिंस शब्द के संक्षिप्त रूप हैं, जिसका अर्थ यह है कि सबसे पहले लीनियस ने इस जाति को होमो सैपियंस के नाम से पुकारा था। एक और क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट बन गया, किसने जो है इसको पहले नाम से पुकारा था? तो लीनियस ने जो है इस जाति को होमो सैपियंस नाम से सर्वप्रथम पुकारा था, ठीक है। अब चलिए कुछ यहाँ पे जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम है, इसको देख लेते हैं। इसमें से हर हाल में एक दो क्वेश्चन आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो गए या बोर्ड के एग्जाम हो गए, एक दो नंबर का क्वेश्चन हर हाल में इसमें आ ही जाता है, इसमें कोई शंका की बात नहीं है। तो इसको आप जो है कॉपी पे लिख करके याद कर लेंगे, ठीक है, रट लेंगे एकदम बिल्कुल। देखिए मनुष्य को जो है हम लोग वैज्ञानिक नाम होमो सैपियंस कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू? होमो सैपियंस को, इसको मनुष्य को याद कीजिए, मेरे साथ बोलिएगा तो मैं क्लास में ही याद करवा देता हूँ। ऑफलाइन में बच्चे तो काफ़ी हमसे खुश रहते हैं कि सर आप पढ़ाते हैं तो क्लास में ही याद हो जाता है। बस आप लोग भी जो है क्लास में बोलते रहिए साथ में, आप लोग को भी याद हो जाएगा। बस कोरोना की वजह से हमको ऑनलाइन आना पड़ा है, नहीं तो मैं ऑफलाइन क्लास ही मेरे को उतना फुर्सत नहीं रहता है कि मैं वीडियो डाल सकूँ। कोरोना कोविड की वजह से मैं थोड़ा सा यूट्यूब पे क्लास दे रहा हूँ कि बच्चों के तक जो है इसका ज्ञान जा सके। और बिल्कुल आज से मैंने फ्रेश बैच जो है चालू किया है सभी बच्चों के लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में है या जो बोर्ड के एग्ज़ाम देने वाले हैं। चलिए आगे हम लोग ध्यान देते हैं। मेढक का जो वैज्ञानिक नाम है राना टिग्रिना, सभी बच्चे जानते होंगे। राना टिग्रिना, राना टिग्रिना किसका नाम है? मेढक का। क्या नाम है? वैज्ञानिक नाम। बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है बाबू? फेलिस डोमेस्टिका। क्या नाम है? फेलिस डोमेस्टिका, ठीक है। कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? याद कीजिए, याद कीजिए। कैनिस, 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 कैनिस क्या है? कैनिस फैमिलियरिज, ठीक है। कैनिस से याद हो जाएगा कुत्ता का वैज्ञानिक नाम। गाय, गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? बोस इंडिकस। क्या नाम है बाबू? Bos indicus. मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है? मुस्का डोमेस्टिका। क्या है बाबू? मुस्का डोमेस्टिका। आगे बढ़ते हैं, एक फ्रूट है, फल है, यानी मैंगो जो है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है? मैंगीफेरा इंडिका। क्या नाम है बाबू? मैग्नीफेरा इंडिका। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और वैज्ञानिक नाम है इसको भी देख लेते हैं। इसके बाद धान है, ठीक है, ऑर्जिया सेटिवा, ऑर्जिया सेटिवा। गेहूं, इसका वैज्ञानिक नाम है किसका किसका वैज्ञानिक नाम बाबू? गेहूं का, ट्रिटिकम एस्टिवम। क्या नाम है? ट्रिटिकम एस्टिवम, ठीक है, याद कीजिए। अब यहाँ पे मटर, मटर से एक और चीज़ हमको याद आया, बता दें, बता दें एक और चीज़ याद आया। मेंडल साहब ने अपना किस पौधे पर प्रयोग किया था? तो मटर पे किया था बाबू, याद करिए, ये भी इम्पोर्टेंट है। चलिए, मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है? पाइसम सेटिवम। क्या नाम है बाबू? पाइसम सेटिवम, ठीक है। अब आइए चन्ना, चन्ना का वैज्ञानिक नाम सीसर एरिटिनम। क्या नाम है बाबू? सीसर एरिटिनम। सरसों का, मस्टर्ड का, मस्टर्ड का वैज्ञानिक नाम क्या है बाबू? ध्यान दीजिए, मस्टर्ड का वैज्ञानिक नाम बेरिसिका कैम्पेस्ट्रिस, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और डिटेल में जो है समझने का हम लोग प्रयास करते हैं, ठीक है। बस आप लोग लाइक सब्सक्राइब साथ बनाए रखें और अपने दोस्तों के बीच जो है शेयर करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए my dear, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं कोशिका विज्ञान के बारे में, कोशिका विज्ञान, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखिए जीव द्रव के बारे में हमको पढ़ना है कोशिका विज्ञान में। जीव द्रव का नामकरण जो है पुरकिंजे सन अठारह सौ उनचालीस में किया था। किसने किया था जीव द्रव का नामकरण? पुरकिंजे ने, ठीक है बाबू। किसने? पुरकिंजे। कब? अठारह सौ उनचालीस में। याद करिए बाबू, मेरे साथ अगर आप बोलिएगा ना, देखिए पढ़ाई एक ऐसा चीज़ है कि ध्यान इस पे होना चाहिए। आजकल तो ऑफलाइन से बेस्ट ऑनलाइन ही है। कैसे समझे कि नहीं समझे? ऑफलाइन में जाना है, आना है, बैठना है, पढ़ना है, कहीं रह के पढ़ रहे हैं तो खाना बनाइए, बहुत सारी समस्या है। लेकिन ऑनलाइन में एकदम आप जब चाहें पूरा सिलेबस एक दिन में चाहें तो एक दिन में वीडियोज़ देख करके आप कंप्लीट कर सकते हैं। बस मन जो है ना, मन को इसको संकुचित कीजिए, पढ़ाई के केंद्रित कीजिए और पढ़ाई पे फोकस कीजिए। हमको पता है कि बच्चे लोग जो हैं बहुत ही इधर उधर उनका मन भटकता है फ्री समय में, पढ़ाई पे फोकस करें आप लोग, ठीक है बाबू। चलिए बाबू अब ध्यान दीजिए, फिर से एक बार रिपीट करवा दे रहे हैं। जीव द्रव का नामकरण किसने किया था? तो पुरकिंजे ने किया था, ठीक है। किस सन में किया था बाबू? तो अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में किया था। किसने किया था? पुरकिंजे ने। कब किया था? अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, इसको भी वी आई स्टार लगा करके आप लिख लीजिएगा, एग्जाम में काफ़ी आता भी है, ठीक है। अब यह एक जो है तरल गाढ़ा रंगहीन प्रभासी लसलसा जो है वजन युक्त पदार्थ है। जीव की सारी जैविक क्रियाएं इसी से द्वारा जो है होती रहती है, इसलिए जीवद्रव को जो है जीवन का भौतिक आधार भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जीवन का भौतिक आधार जो है प्रोटोप्लाज्म जीवद्रव्य को कहते हैं, ठीक है। इससे भी एक आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन गया कि भौतिक आधार किसे कहते हैं, तो जीवन द्रव प्रोटोप्लाज्म को कहते हैं।
चलिए बाबू आगे बढ़ते हैं, ध्यान देंगे। जीव द्रव्य दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। पहला है कोशिका द्रव। क्या है बाबू? कोशिका द्रव। इसको हम लोग इंग्लिश में साइटोप्लाज्म कहते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिए। यह कोशिका में केंद्रक एवं कोशिका झिल्ली के बीच में रहता है। ये कहाँ रहता है? तो ये कोशिका के केंद्रक जो सेंटर होता है वहाँ पे और कोशिका झिल्ली के बीच में रहता है, ठीक है। अगला है केंद्रक द्रव। क्या है बाबू? केंद्रक द्रव। ध्यान दीजिए, यह कोशिका में जो है केंद्रक के अंदर रहता है। ये जो है कोशिका के केंद्रक, केंद्रक जो होता है ना सेंटर, उसके अंदर रहता है। देखिए जीव द्रव्य का 99 परसेंट, निन्यानवे परसेंट भाग जो है बाबू निम्न चार तत्वों से मिलकर के बना होता है, ठीक है। जीव द्रव्य का निन्यानवे प्रतिशत भाग जो है चार तत्वों से मिलकर बना रहता है। पहला है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का मात्रा 76 परसेंट रहता है और कार्बन का जो है 10.5 परसेंट रहता है और हाइड्रोजन का मात्रा जो है बाबू 10 परसेंट रहता है। नाइट्रोजन का कितना रहता है? 2.5 परसेंट रहता है। एक बार और समझिए, जीव द्रव्य का जो 99 परसेंट भाग है इन चार तत्वों से मिलकर के बना है। कौन कौन से चार तत्व हैं? चार तत्वों का नाम देखिए और कितना परसेंटेज रहते हैं ये भी देखिए। ऑक्सीजन जो है 76 परसेंट रहता है, कार्बन 10.5 परसेंट रहता है, हाइड्रोजन 10 परसेंट रहता है और नाइट्रोजन जो है 2.5 परसेंट रहता है। अंडरस्टैंड बाबू? चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू, ध्यान दीजिए, इधर ध्यान देंगे आप लोग। जीवद्रव्य का लगभग 80 परसेंट भाग जो है जल होता है। क्या होता है? 80 परसेंट भाग जल होता है। जीवद्रव्य में अकार्बनिक एवं कार्बनिक यौगिक का अनुपात इक्यासी जो है 81 अनुपात रेशियो जो है 19 होता है। कितना होता है? जीवद्रव्य में जो है अकार्बनिक एवं कार्बनिक यौगिक का अनुपात इक्यासी अनुपात उन्नीस होता है, ठीक है बाबू। चलिए अब हम लोग आगे कोशिका में आते हैं। कोशिका को हम लोग सेल के बारे में कुछ पढ़ते हैं, सेल के बारे में कुछ जानते हैं। सेल चैप्टर से जो है एक दो क्वेश्चंस हर हाल में एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक से अगर दो क्वेश्चन नहीं रहा तो एक क्वेश्चन तो हर हाल में कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, चाहे आप S S C G D का दीजिए, रेलवे ग्रुप डी का दीजिए, बी पी एस सी का दीजिए, कोई भी एग्जाम दीजिए जिसमें साइंस इंपॉर्टेंट है, उसमें एक दो क्वेश्चंस हर हाल में आते हैं। चाहे आप बोर्ड का एग्जाम दीजिए, बिहार बोर्ड, कोई भी बोर्ड का एग्जाम दीजिए। चलिए हम लोग देखते हैं कोशिका। कोशिका जो है सेल जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई है। क्या है कोशिका का डेफिनेशन देखिए। सेल जो है, कोशिका जो है जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक एवं रचनात्मक इकाई है। आगे अगले पॉइंट पे हम लोग बढ़ते हैं बाबू। कोशिका के अध्ययन के विज्ञान को जो है साइटोलॉजी कहते हैं। यानी कोशिका का जो अध्ययन हम लोग करते हैं उस विज्ञान को हम लोग साइटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं।
अब देखिए, कोशिका का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अंग्रेज वैज्ञानिक जो था रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में किया था। कोशिका का सबसे पहला जो अंग्रेज वैज्ञानिक किसने, रॉबर्ट हुक ने सन जो सोलह सौ पैंसठ में किया था। फिर से एक बार याद कीजिए, कोशिका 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 का नामकरण कौन किया था? रॉबर्ट हुक। कहाँ कब किया था? सोलह सौ पैंसठ। Robert Hooke, Robert Hooke, Robert Hooke, Robert Hooke, क्या होगा? रॉबर्ट हुक। याद कर लीजिए मेरे साथ, तो एकदम याद ही कर लीजिए आप लोग, एकदम निश्चिंत रहिए। आप मेरे क्लास में जुड़े हैं, सारा मैं क्लास में याद करवा दूंगा, बस मेरे साथ बने रहिए और मैं जो बोल रहा हूँ वैसे वैसे आप करते जाइए, ठीक है। कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, बिल्कुल मैं आपको जो है कोई भी एग्जाम के लिए आपको कोई टेंशन नहीं लेना पड़ेगा। मेरा सारा वीडियो अब धीरे धीरे सब्जेक्ट वाइज भी आएगा, फ्री समय में हूँ मैं, सारा वीडियो डालूंगा मैं। चलिए आगे देखिए, सबसे छोटी कोशिका जीवाणु माइकोप्लाज्म गैलिसियोटिमा की इकाई है। अब आगे देखिए, आगे हम लोग बढ़ते हैं। सबसे लंबी कोशिका अगर आता है एग्जाम में, सबसे लंबी कोशिका क्या है? तो तंत्रिका तंत्र की कोशिका जो है, क्या है बाबू? सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र की कोशिका। अगर सबसे बड़ी कोशिका पूछा जाए तो शुतुरमुर्ग के अंडे, किसका? ऑस्ट्रिच का अंडा जो है सबसे बड़ी कोशिका है, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे। और सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र, सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे, ठीक है बाबू। अब देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, ध्यान देंगे। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन 1838 से अठारह सौ उनचालीस में किसने किसने किया था? ध्यान दीजिए, कोशिका का प्रतिपादन कौन कौन किया था, ध्यान दीजिए, स्लाइडेन और स्वान ने किया था। किसने किया था? स्लाइडेन और स्वान, स्लाइडेन और स्वान, स्लाइडेन और स्वान, स्लाइडेन और स्वान की कब किया था? अठारह सौ अड़तीस से उनचालीस ईस्वी में। क्या चीज़ का? कोशिका सिद्धांत। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन स्लाइडेन और स्वान, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन स्लाइडेन और स्वान। चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू। बिल्कुल मैं आपको कह रहा हूँ ना, एक सौ बीस परसेंट गारंटी देता हूँ, मैं आपको जीरो से हीरो अवश्य बना दूंगा, बस मेरे साथ जुड़े रहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोशिका सिद्धांत की मुख्य बातें जो है इस प्रकार है। क्या क्या सिद्धांत है इस बात का हम लोग देखते हैं। प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका में हो से होती है। किससे होती है? एक कोशिका से होती है। प्रत्येक जीव का एक शरीर जो है एक या अनेक कोशिकाओं का बना होता है। जितने भी जीव हैं ना, उनका शरीर एक या अनेक कोशिकाओं का बना होता है, ठीक है, एक या अनेक कोशिकाओं का बना होता है। जैसे हमारा शरीर जो है लाखों करोड़ों सेल मिल करके हमारा शरीर का निर्माण हुआ है, ठीक है। आइए बाबू आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक कोशिका एक स्वाधीन इकाई है, तथापि सभी कोशिकाएं मिल करके काम करती हैं। हम अपने अभी आपसे बोले ना कि सारे कोशिकाएं मिल करके हमारे के पूरे शरीर को बनी है, सारा कोशिका मिल करके एक साथ काम करती है।
फलस्वरूप एक जीव का निर्माण होता है। इसके फलस्वरूप क्या होता है? एक जीव का निर्माण होता है। अब देखिए, कोशिका का निर्माण जो है जिस क्रिया से होता है उसे केंद्रक कहते हैं या मुख्य अभिकर्ता कहते हैं, ठीक है। कोशिका का निर्माण जिस क्रिया से होता है उसको हम लोग केंद्रक या मुख्य अभिकर्ता कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, कोशिका दो प्रकार की होती है। कोशिका कितने प्रकार की होती है? कोशिका दो प्रकार की होती है। कोशिका कितने प्रकार की होती है? कोशिका दो प्रकार की होती है। बाबू कोशिका कितने प्रकार की होती है? कोशिका दो प्रकार की होती है। पहला है प्रोकैरियोटिक। क्या है बाबू? प्रोकैरियोटिक। क्या है? प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक, ठीक है। दूसरा क्या है? यूकैरियोटिक। दूसरा क्या है बाबू? यूकैरियोटिक, ठीक है। चलिए अब एक एक करके हम लोग दोनों को देखते हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका को। सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्रोकैरियोटिक कोशिका को। देखिए बाबू ध्यान दीजिए, जो प्रोकैरियोटिक कोशिका में जो है हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता है। क्या नहीं होता है? हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता है, जिसके कारण जो है क्रोमेटिन नहीं बन पाता है। क्या नहीं बन पाता है? क्रोमेटिन नहीं बन पाता है। और केवल डीएनए का सूत्र ही जो है गुणसूत्र के रूप में पड़ा रहता है, अन्य कोई आवरण इस घेरे में नहीं रहता है। अतः केंद्रक नाम की कोई विकसित कोशिकांग इसमें नहीं होता है, ठीक है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। जीवाणुओं एवं नील हरित शैवालों में जो है ऐसे ही कोशिकाएं मिलती है। कहाँ कहाँ मिलती है? जीवाणुओं और नील हरित जितने भी शैवाल हैं सभी में जो है प्रोकैरियोटिक कोशिका मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखते हैं यूकैरियोटिक कोशिका के बारे में। किसको देखेंगे बाबू? यूकैरियोटिक कोशिका के बारे में। अब इसको देखिए, इन कोशिकाओं में दोहरी झिल्ली के आवरण, किसमें? यूकैरियोटिक कोशिका में जितनी होती है दोहरी झिल्ली के आवरण होता है और एक केंद्रक आवरण से जो है घिरा सुस्पष्ट केंद्रक पाया जाता है, जिसमें जो है डीएनए व हिस्टोन प्रोटीन की संयुक्त होने से जो बनी क्रोमेटिन तथा इसके अलावा केंद्रिका होते हैं। क्या होते हैं बाबू? केंद्रिका होते हैं। चलिए आगे हम लोग फिर बढ़ते हैं। बाबू हम लोग देखते हैं अब प्रोकैरियोटिक जो होता है या यूकैरियोटिक कोशिका में क्या क्या जो अंतर है, जो मेन इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, इसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। जैसे कि देखिए प्रोकैरियोटिक में प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। क्या चीज़? कोशिका भित्ति। प्रोकैरियोटिक में कोशिका भित्ति क्या चीज़ की बनी होती है? प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। लेकिन यूकैरियोटिक की कोशिका भित्ति जो है सेलुलोज की बनी होती है। क्या चीज़ की बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। आगे बढ़ते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया प्रोकैरियोटिक में अनुपस्थित होता है, एब्सेंट रहता है, ठीक है। लेकिन यूकैरियोटिक में क्या रहता है? अवेलेबल रहता है, उपस्थित रहता है। इंडोप्लाज्मिक जो है प्रोकैरियोटिक में अनुपस्थित एब्सेंट रहता है, लेकिन यूकैरियोटिक में उपस्थित रहता है। रेटिकुलम तो कहीं नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, राइबोसोम सत्तर एस प्रकार के राइबोसोम प्रोकैरियोटिक में होते हैं, लेकिन यूकैरियोटिक में अस्सी एस राइबोसोम होते हैं, ठीक है।
गोल्जी को जो है इसमें अनुपस्थित होते हैं और इसमें क्या होते हैं, यूकैरियोटिक में उपस्थित होते हैं। केंद्रक झिल्ली जो है इसमें अनुपस्थित होते हैं और इसमें क्या होते हैं, यूकैरियोटिक में उपस्थित होते हैं। लाइसोसोम इसमें क्या होते हैं बाबू, अनुपस्थित होते हैं और यूकैरियोटिक में क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। डीएनए एक सूत्र के रूप में इसमें होते हैं, एकल सूत्र जिसको हम लोग बोलते हैं, और इसमें बाबू जो है पूर्ण विकसित एवं दोहरे सूत्र के रूप में होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए कशाभिका जो है केवल एक तंतु होता है, लेकिन इसमें जो है कुल ग्यारह तंतु होते हैं यूकैरियोटिक में। केंद्रिका देखिए अनुपस्थित होते हैं इसमें और इसमें क्या होते हैं बाबू, उपस्थित होते हैं। सेंट्रियोल देखिए इसमें अनुपस्थित होता है और इसमें उपस्थित होता है। श्वसन देखिए प्लाज्मा झिल्ली द्वारा होता है, इसमें माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा होता है। श्वसन इसमें किसके द्वारा होता है, प्लाज्मा झिल्ली द्वारा, और इसमें जो है माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा होता है। लिंग प्रजनन इसमें नहीं पाया जाता है, इसमें पाया जाता है, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण जो है थैलेकाइड में होता है, इसमें क्लोरोप्लास्ट में होता है, ठीक है बाबू। अब देखिए कोशिका का विभाजन अर्धसूत्री प्रकार का होता है, इसमें अर्धसूत्री या समसूत्री प्रकार दोनों का होता है, ठीक है। अब हम लोग जो है मेन पार्ट ऑफ सेल, कोशिका के मुख्य भाग के बारे में पढ़ेंगे एक एक करके, जो मेन पार्ट है उसके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कोशिका भित्ति, सेल वाल, ठीक है, सेल वाल को पहले देखते हैं। देखिए क्वेश्चन आता है कोशिका भित्ति क्या चीज़ की बनी होती है, तो कोशिका भित्ति जो है सेलुलोज की बनी होती है। क्या चीज़ की बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। और कोशिका भित्ति जो है केवल पादप कोशिका में पाए जाते हैं, ठीक है, पादप कोशिका में केवल जो है कोशिका भित्ति पाए जाते हैं, ठीक है बाबू। यह कोशिकाओं को जो है निश्चित आकृति एवं आकार बनाए रखने में सहायक होता है। एक निश्चित आकार और आकृति बनाने में सहायक कौन रखता है, कोशिका भित्ति, ठीक है। चलिए बाबू आगे बढ़ते हैं। जीवाणु को कोशिका भित्ति जो है, जीवाणु को जो कोशिका भित्ति जो होते हैं ये क्या कहलाते हैं, तो इसको ध्यान दीजिए, पेप्टिडोग्लाइकेन जो है का बना होता है। किसका, जीवाणु कोशिका भित्ति जो है पेप्टिडोग्लाइकेन का जो है बना होता है। आगे हम लोग बोलते हैं कोशिका झिल्ली में आते हैं। किसके बारे में, कोशिका झिल्ली में आते हैं, ठीक है बाबू। सेल मेम्ब्रेन इसको इंग्लिश में हम लोग बढ़ते हैं, उच्चारण करते हैं, इसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं। चलिए आगे देखिए, कोशिका के सभी अवयव जो है एक पतली झिल्ली के द्वारा घिरे रहते हैं। इस झिल्ली को कोशिका झिल्ली कहते हैं, ठीक है। यह अर्धपारगम्य झिल्ली होती है, ठीक है। कौन सी झिल्ली होती है, अर्धपारगम्य जो होती है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होती है। इसका मुख्य कार्य जो है कोशिका के अंदर जाने वाले व अंदर से बाहर आने वाले पदार्थों का निर्धारण करता है, ठीक है बाबू। अगला जो है सेंट्रो सेंट्रोसोम जो है इसका खोज बोवेरी ने किया था।
किसने किया था? बोवेरी ने किया था, ठीक है, सेंट्रोसोम को, ठीक है। इसको हिंदी में तारककाय कहते हैं। यह केवल जो है जंतु कोशिका में पाया जाता है। देखिए सेंट्रोसोम के अंदर एक या दो कण ऐसे ही रचना होती है जिसको हम लोग सेंट्रियोल कहते हैं। समसूत्री विभाजन में यह ध्रुव का निर्माण करता है, ठीक है बाबू, किसमें करता है? समसूत्री विभाजन में यह ध्रुवों का निर्माण करता है। अब चौथा है अंतःप्रद्रवी जालिका, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं। देखिए एक ओर जो है यह केंद्रक झिल्ली से व दूसरी ओर जो है कोशिका कला से संबंध होता है। इस जालिका में कुछ भागों पर किनारे किनारे छोटी कणिकाएं लगी रहती है जिन्हें राइबोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं? राइबोसोम कहते हैं बाबू। क्या कहते हैं बाबू? राइबोसोम कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ई आर यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मुख्य जो कार्य है उन सभी वस्तुओं पर प्रोटीन का संचरण करना होता है, ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, ठीक है। किसका? प्रोटीन और वसाओं का, जो कि विभिन्न झिल्लियों जैसे कोशिका झिल्ली हो गया, कोशिका केंद्रक आदि का निर्माण करने में ये जो है काफ़ी सहायक होता है। इसके बाद है पांचवा राइबोसोम। क्या बाबू? राइबोसोम। देखिए सर्वप्रथम रॉबिन्सन जो है एवं ब्राउन ने जो है उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में पादप कोशिका में तथा जी ई पैलाडे ने 1955 में जंतु कोशिका में राइबोसोम को देखा था, ठीक है। क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। सर्वप्रथम रॉबिन्सन एवं ब्राउन ने जो है उन्नीस सौ तिरपन में पादप कोशिका तथा जी ई पैलाडे ने 1955 ईस्वी में जंतु कोशिका में राइबोसोम को देखा और उन्नीस सौ अंठावन में जो है रॉबर्ट ने इसका नामकरण किया था। कब किया था नामकरण? उन्नीस सौ अंठावन में। यह जो है राइबोन्यूक्लिक एसिड आरएनए नामक अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन आ गया आपका इसमें, देखिए आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, इसकी प्रोटीन की बनी होती है। यह प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान प्रदान करती है, अर्थात यह प्रोटीन का उत्पादन स्थल है, इसीलिए इसे प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन हमारा एक और इम्पोर्टेंट बन गया, प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहा जाता है? राइबोसोम। प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहा जाता है? राइबोसोम। याद कीजिए, प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहा जाता है? Ribosome. Factory of protein, ribosome. चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका कुछ मुख्य पॉइंट है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। स्तनी के लाल रुधिरकण में जो है राइबोसोम एवं जो है अंतःप्रद्रवी जालिका नहीं पाया जाता है। लाल रुधिरकण तथा प्रोटीन विश्लेषण नहीं होता है, ठीक है बाबू। चलिए फिर हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में, यानी कल मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारे इस चैनल पे कोई भी इम्पोर्टेंट वीडियो जो अपलोड हो तो इसका नोटिफिकेशन आपके पास जा सके। और अपने दोस्तों के बीच जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को, जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के तक, रिलेटिव के साथ, सबके पास जो है इस वीडियो को पहुंचाइए। चलिए थैंक यू, धन्यवाद।